आप बोल रहे हैं nta के नीट के एग्जाम के बारे में दो बड़ी एनोमलीज पाई गई हैं when it comes to marks as well as when it comes to toppers. मैं दोनों के बारे में बात करता हूं आपसे। पहला है व्हेन के बारे में दो बड़ी एनोमलीज पाई गई हैं when it comes to marks as well as when it comes to toppers. मैं दोनों के बारे में बात करता हूं आपसे। पहला है when it comes to marks, ठीक है, आ, कि कई बच्चों के 718 मार्क्स बन रहे हैं, 719 बन रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट ना किया होता तो 716 बनते, और अगर वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और वो गलत हो जाता है तो 715 बनने चाहिए थे। 718 कैसे बने हैं, 19 कैसे बने हैं? और फिर उनके रैंक का भी डिफरेंस है, उसका रैंक कहीं 720 मार्क्स वाले बच्चों से भी बढ़िया रैंक दे रखा है, ठीक है। वो क्या है, उसके ऊपर nta ने अपना ऑफिशियल आंसर दे दिया है कि उन्होंने नॉर्मलाइजेशन करा है कई ऐसे सेंटर्स पर, जितना कि मुझे पता चला है, जितना मैंने पढ़ा उसमें कि आपका, अ, पेपर जो है, अ, बाद में दिया गया था, जिस टाइम दिया जाना चाहिए था उससे बाद दिया गया था, तो उससे उन बच्चों को नुकसान ना हो, उसका नॉर्मलाइजेशन किया जाए, गया है। नॉर्मलाइजेशन कोई nta के लिए न्यू बात नहीं है। एक्चुअली आप इस साल एग्जाम दे रहे हैं या आप पिछले एक दो साल से एग्जाम दे रहे हैं तो आपको ऐसा लगता है कि ये नॉर्मलाइजेशन कैसे हो गया, कैसे नहीं हो गया। नॉर्मलाइजेशन बहुत बार हुआ है nta ने किया। nta मतलब जो भी कंडक्टिंग एजेंसी होती थी, जेई में तो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग पेपर होते हैं, तो ऐसा नॉर्मलाइजेशन होना दैट इज़ वेरी नॉर्मल, ठीक है। अ, तो उस बात से, अ, ठीक है, हम लोग एग्री भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, that is अपना अलग-अलग ओपिनियन हो सकता है, ठीक है। मुझे पूछेंगे, मेरा, अ, काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है, तो नॉर्मलाइजेशन बहुत बार हुआ है, ठीक है। कई बार अच्छा लगता है, कई बार बच्चों को अच्छा नहीं लगता है, तो I think it's free and fair, that's what my point of view. आपका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंस हो सकता है, मैं उसको रिस्पेक्ट जरूर करूंगा, ठीक है। But second thing and more important thing जिसमें मुझे लगता है कि पक्का कहीं ना कहीं सिस्टम की गलती है, मुझे नहीं पता है कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, but there has to be some strict action taken by the nta, that is कि Haryana के, आ, किसी एक सेंटर से ही 6 बच्चे ऐसे हैं या उससे भी ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनके 720 आउट ऑफ 720 आए हैं। Believe me, I know that belt very well of Punjab and Haryana. Uh, मैं 99.999999% श्योर हूं कि उसमें कुछ ना कुछ घपला हुआ है। अब वो क्या हुआ है, अब वो nta का काम है। मुझे लगता है कि हम एज ए टीचर फ्रेटर्निटी, सारे टीचर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है, सारे बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, उसके ऊपर nta को रीलुक करना चाहिए, कोई ना कोई ऐसा प्लॉजेबल सिचुएशन देनी चाहिए ताकि बच्चों के साथ जो, अ, कहीं ना कहीं गलती हुई है उसको देखा जाए, उसको रेक्टिफाई किया जाए, ठीक है, और फिर उसके बाद जो है <clears throat> अपना कुछ ना मतलब कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। मैं और मैं आपको बता रहा हूं कि उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं उस बेल्ट को ना, तो मुझे पता है कि लोग क्या सोचते हैं, कैसे होता है, कैसे नहीं होता, I know it very well, ठीक है। तो मुझे लगता है भैया कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, ठीक है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हाँ, कम से कम उस सेंटर जो कि शक के दायरे में है, ठीक है, वहाँ पे री नीट करवा लो यार, ठीक है, कम से कम वहीं पे करवा लो। वहाँ पर अगर टॉपर्स के उतने नंबर नहीं आएँगे, ठीक है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि देखो यार एक बार किसी के 720 आ जाए तो 10 15 20 दिन बाद कोई एग्जाम दे तो उसके 720 ही आएँगे, नहीं, इस बात की कोई गारंटी नहीं होती। हो सकता है जिसके 690 आए थे वो अगली बार 720 ले आए, जिसके 720 आए थे वो 690 पे आ जाए, ऐसा बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो सकती है। 680 भी हो सकते हैं, 670 भी हो सकते हैं, ठीक है, it depends upon day to day चीज़ें वेरी करती हैं। आपको लगता ज़रूर होगा कि जिसके 690 आए हैं वो थोड़ा कम इंटेलिजेंट है, जिसके 720 आए हैं उसका ज़्यादा इंटेलिजेंट है, ऐसा कुछ नहीं होता। हम टीचर्स हैं, हमें पता है कि ये सिर्फ दिन की बात होती है, 5 10 15 20 30 नंबर इधर उधर होने में समय ही नहीं लगता। It does not take even a single day, मतलब कि आप 3 घंटे पहले पेपर दें और 3 घंटे बाद पेपर दें, इतने में ही इतने नंबर तो इधर उधर हो जाते हैं, ठीक है। बट I think उस वहाँ पर जो है वो रीनीट होना चाहिए, स्पेशली उस सेंटर पे तो होना चाहिए। और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि अगर वो 6 7 8 बच्चे जो भी हैं वो ईमानदार हैं तो उनके 720 आउट ऑफ 720 ही आने चाहिए दोबारा, नहीं। बट अगर उनके 690 भी आ जाते हैं, 695 भी आ जाते हैं, तो समझ लीजिए कि वो 720 वाला बच्चा था। बट अगर 720 मार्क्स का पेपर होता है और किसी के 300 आते हैं दोबारा मार्क्स देने पे, तो साफ पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, ठीक है। बिल्कुल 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 बिल्कुल, ठीक है। क्या होना चाहिए उस सेंटर पर तो री नीट दोबारा होना चाहिए, जिस सेंटर की ये खबरें आ रही हैं वहाँ पर री नीट ज़रूर होना चाहिए। और मैं उन बच्चों के भी साथ हूँ यार जिन अगर उन्होंने कोई गलती नहीं करी है, ठीक है, तो अगली बार एग्जाम दें और 690, 680, 685 भी आ जाते हैं तो उनका 720 वाला स्कोर ही काउंट किया जाए। बट हाँ, अगली बार एग्जाम देने पर 720 के बाद 400 आते हैं तो साफ पता है फिर क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, सबको पता है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। और दूसरी बात, आप कट ऑफ के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, मुझे लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ है nta का, होना भी चाहिए, they deserve it, ठीक है, कि मुझे लगता है कि अगले साल जो पेपर है, ठीक है, वो थोड़ा सा लेवल बढ़ाना चाहिए। देखो मैं, मैं मैंने लास्ट ईयर भी एक में बात बोली थी, पता नहीं किसी कई, कई बच्चों को बुरा भी लग जाती है ये बात, बट जो सच है वो यही सच है कि पेपर का लेवल देखो थोड़ा सा बढ़ना चाहिए। आप 560 पे, ठीक है, 570, 580, 590 पे, ठीक है, बच्चे को कॉलेज मिल जाना चाहिए, ठीक है, एज सिंपल एज that. मतलब कि बहुत, हाँ, पेपर का लेवल बढ़ा लो, थोड़ा सा पेपर का लेवल बढ़ा लो। 70-70 बच्चे 720 पे आ रहे हैं, मजाक बना रखा है यार आपने ना, मतलब कि बिल्कुल ही, अ, क्या, क्या मतलब है ना इस चीज़ का, ठीक है। इससे मच बेटर वो सिचुएशन होती थी कि 690 पे, 685 पे जो ऑल इंडिया रैंक 1 हुआ करता था, मच बेटर सिचुएशन है, ये मेरा मानना है। ये पेपर का लेवल बढ़ा लो यार थोड़ा सा, आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है, 720 लाके भी बच्चा जो है एम्स नहीं जा पाएगा आपकी बार, तो क्या मतलब है फिर इसका, कोई सेंस थोड़ा इस बात की है ना। हाँ, बट nta को बहुत लग रही थी, तो पेपर का थोड़ा लेवल बढ़ जाना चाहिए, वो सभी के लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। बच्चा भी जब एग्जाम दे के आता है, उसको चाहे 200 नंबर क्यों ना आ रहे हो, वो बाहर आके यही कहता है कि यार पेपर तो आसान था यार, ठीक है, पढ़ लिया होता तो हो जाता। इससे बेटर है कि पेपर बढ़ाओ थोड़ा सा, उसको लगेगा कि हाँ यार लेवल थोड़ा ऊपर है, मुझे और थोड़ा ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, 560 70 80 के आसपास ऐसी रैंक होनी चाहिए, ठीक है, कि हाँ यार बच्चे का ड्रीम कॉलेज जो भी है, मतलब गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज तो मिल जाए, if not a dream college government medical college मिल जाए, ठीक है। 500 पे बच्चा जो है वो ड्रॉप करता है, बात समझ आती है, बात समझ आती है, उसको लगता है यार अभी 60-80 नंबर ही तो इंप्रूव करने हैं, बट 620-30 पे जब बच्चा ड्रॉप करेगा तो आप सोचो यार क्या रह जाएगा ना, मतलब कि आपने किसी एग्जाम में अप्रॉक्सीमेटली जो है 80 टू 90% स्कोर करने के बाद भी, ठीक है, अगर आप देखें 80-85% स्कोर करने के बाद भी अगर आप देखें आपको ड्रॉप करना पड़ रहा है, तो गलती किसकी है यार, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, पढ़ें बैठ के, पढ़ेंगे, सिलेक्शन होगा, ठीक है। इन सब बातों से देखिए, जो आप चाहते थे कि हम ओपिनियन दें, हमने अपना ओपिनियन दे दिया है कि उस एग्ज़ाम सेंटर पे रीनीट होना ही चाहिए। होगा नहीं होगा ये मुझे नहीं पता है, बट मुझे लगता है बच्चे मुश्किल समय में हैं, हमारा मकसद है कि उन बच्चों के साथ हमेशा जुड़े रहना, तो इस कारण मैंने अपना ओपिनियन दिया ज़रूर है। होगा नहीं होगा ये एनटीए के ऊपर डिपेंड करता है, बट हाँ प्रेशर डेवलप करेंगे तो इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं कि ऐसा हो भी सकता है, ठीक है। और मुझे लगता है पेपर थोड़ा सा लेवल बढ़ा दो यार, 720 ला के जो एम्स नहीं जा पा रहा, मतलब कि सोचो यार, थोड़ा सा सोचो, मतलब कि अपने बारे में भी सोचो, बच्चों के बारे में भी सोचो, हमारे बारे में भी सोचो, थोड़ा सा पेपर का लेवल बढ़ा दो, उससे मच बेटर रहेगा कम से कम, ठीक है। और नहीं कुछ कर सकते तो एम्स का पेपर ही अलग कर दो, जैसे 2019 से पहले हुआ करता था कि नीट का पेपर अलग हुआ करता था और एम्स का पेपर अलग हुआ करता था, कम से कम उसमें कुछ लेवल के क्वेश्चंस तो आते थे, बच्चे के कितने भी नंबर आते तो उसको पता होता था यार कि हाँ इस हिसाब से मुझे एम्स मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा। 720 पे एम्स ना जाना मतलब कि बहुत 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 बुरी बात है यार, ठीक है।